10 जुलाई को जब से shahrukh khan की मोस्ट अवेटेड फिल्म jawan का प्रीव्यू रिलीज हुआ है, चारों तरफ बस और फिल्म की बातें हो रही है। तो मैंने सोचा फिल्म jawan के निर्देशक atlee के बारे में कुछ बात करेंगे। हेलो Friends, कैसे हैं आप सब। 21 सितंबर 1986 को तमिलनाडु में जन्मे atlee कुमार तमिल फिल्मों के लिए एक जाना पहचाना नाम है, जबकि हिंदी सिनेमा प्रेमियों के लिए नया हो सकता है। इन्होंने 2010 में तमिलनाडु के सुपरस्टार रजनीकांत की फिल्म एंथिरम, जो कि हिंदी में रोबोट नाम से आई थी, उस फिल्म के लिए atlee असिस्टेंट डायरेक्टर थे। इस फिल्म के बाद 2012 में एक और फिल्म के लिए इन्होंने डायरेक्टर को असिस्ट किया था। इन्होंने अपना एज ए निर्देशक डेब्यू 2013 में आई फिल्म राजा और रानी के साथ किया। इसके बाद atlee कुमार ने 2016 में थलपति विजय के साथ थेरी नाम से एक फिल्म बनाई जो सुपरहिट रही। 2017 में मार्शल और 2019 में बिजिल, ये तीन फिल्में इन्होंने थलपति विजय के साथ बनाई और ये तीनों फिल्में सुपरहिट रही। atlee द्वारा निर्देशित फिल्मों के अवार्ड की लिस्ट भी आप देख सकते हैं। atlee कुमार की लेटेस्ट फिल्म shahrukh khan के साथ हर तरफ चर्चाओं में है, जो 7 सितंबर को रिलीज होने वाली है। फिल्म की चर्चाओं के साथ ही इस फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर anirudh भी खूब चर्चाओं में है। एक यंग म्यूजिक डायरेक्टर होने के बावजूद वो तमिल सिनेमा के लिए हाईएस्ट पेड म्यूजिक डायरेक्टरों में से एक गिने जाते हैं। लगभग 250 करोड़ के बजट में बनी फिल्म jawan prevue रिलीज होने के बाद इसका बज हर दिन बढ़ता ही जा रहा है। फैंस में इसकी हाइप बहुत हाई हो गई है। ये एक पैन इंडिया मूवी है और अगर सभी भाषाओं को मिलाकर ये अपने ओपनिंग डे पर 70 to 75 crore का कलेक्शन भी करे तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। खतरों के खिलाड़ी 13 के प्रमोशन के दौरान सिंघम और गोलमाल फ्रेंचाइजी के डायरेक्टर रोहित शेट्टी ने बताया कि उन्होंने फिल्म jawan का प्रीव्यू देखा है।
I love Atlee. I love his work and he's superb. I'm loving that. And there's blockbuster written in Jawan in every frame.
इस वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल Stars on screen को सब्सक्राइब करें और अगर कुछ सुझाव देना चाहें तो कमेंट बॉक्स का प्रयोग करें। Thanks for watching.